दोस्तों नमस्कार, अगर आपके पास India post payment bank का खाता है अगर आप चाहते हैं कि एटीएम कार्ड का पूरा डिटेल देखना तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एटीएम कार्ड का नंबर कैसे आप देख सकते हैं, CVV number कैसे देख सकते हैं, expiry date कैसे आप देख सकते हैं। इसको देखने के बाद आप जो है किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में एटीएम कार्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जो है India post payment bank का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। तो यहाँ से ओपन करने के बाद आप एम पिन दे के लॉगिन कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे। अगर आपको अकाउंट बनाना नहीं आता है तो उस वीडियो का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अकाउंट बना सकते हैं किस तरह से India post payment bank में लॉगिन करते हैं। तो यहाँ पे एम पिन देने के बाद यहाँ पे हम होम पेज पे आ जाते हैं। होम पेज पे आने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा आपको ऑप्शन मिलता है, जैसे आप बैलेंस चेक कर सकते हैं। उसके बाद मिनी स्टेटमेंट आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। इसके बाद इस पेज को थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे। ऊपर करने के बाद देखिए Rupay Debit Card है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे माई सर्विस वाले ऑप्शन पे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं Rupay Debit Card वाले ऑप्शन पे। ऐसा करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका सेविंग अकाउंट यहाँ है और अकाउंट का लास्ट का चार नंबर यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका कार्ड नंबर है। उसके बाद जो भी आपके कार्ड में नाम है यहाँ पे आपको दिखेगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपको देखना चाहते हैं व्यू कार्ड डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से वही एम पिन इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे एम पिन इंटर कर देते हैं। इसके बाद कन्फर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो है CVV number, उसके बाद एटीएम कार्ड का पूरा नंबर यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है और यहाँ पे expiry date भी आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे आप एटीएम कार्ड को यहाँ से मैनेज भी कर सकते हैं और ब्लॉक वर्चुअल डेबिट कार्ड भी आप कर सकते हैं। जो है किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन में जो है इसे इस्तेमाल कर सकते हैं।